Olympiadexamkyahotahai, कैसे होता है और इसको देने से क्या फ़ायदे होते हैं, आज की वीडियो में हम इसी टॉपिक पर बात करेंगे। Hello guys, welcome back to my channel Mutate Education. अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि Olympiad से रिलेटेड वीडियो मैं बनाती रहती हूँ और मेरे चैनल पर ऑलरेडी इससे रिलेटेड कई वीडियो अपलोड किए जा चुके हैं। Olympiadexam कौन कराता है? Olympiad सरकारी और प्राइवेट इंस्टीट्यूट जो है वो कंडक्ट कराते हैं। नेशनल इंटरनेशनल लेवल के एग्ज़ाम क्लास वन से ट्वेल्थ तक के स्टूडेंट दे सकते हैं। Olympiadexam में जो मेन एग्ज़ाम्स होते हैं वो हैं science, math, computer, English olympiad. हालांकि अब हिंदी और फ्रेंच जनरल नॉलेज हिस्ट्री में भी Olympiadexam होते हैं। आजकल कुछ Olympiad के फॉर्म भरे जा रहे हैं और कुछ के बाद में भरना शुरू होंगे। पूरे ईयर ये चलता रहता है, कोई ना कोई इंस्टीट्यूट Olympiadexam कराता रहता है। syllabus और एग्जामिनेशन पेपर, इसमें आपकी क्लास तक का सीबीएसई और आईसीएसई का ही syllabus होता है। पेपर में मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। टाइम जो मिलता है आपको एक घंटे का टाइम मिलता है। छोटे क्लासेस में 35 क्वेश्चंस का एक क्वेश्चन पेपर होता है और बड़े क्लास में 50 मार्क्स का एक क्वेश्चन पेपर होता है। रूल्स क्या-क्या हैं Olympiadexam के लिए? आप सिर्फ अपने स्कूल के ही थ्रू फॉर्म भर सकते हैं, लेकिन अब जब से onlineolympiad स्टार्ट हुए हैं तब से आप इंडिविजुअल भी Olympiadexam के लिए रजिस्टर करा सकते हैं। पहले ऐसा रूल था कि अगर आपको Olympiadexam देना है तो आपके स्कूल को रजिस्टर होना पड़ता था, लेकिन अब onlineolympiad जब से कंडक्ट कराने लगे हैं तब से आप इंडिविजुअल भी इस एग्ज़ाम को दे सकते हैं। Olympiad कराने वाले हर इंस्टीट्यूट के अपने रूल्स होते हैं। स्टेट लेवल का फर्स्ट पेपर जो होता है वो आपके स्कूल में ही होता है। इसके लिए Olympiad इंस्टीट्यूट दो डेट्स तय करता है। बच्चों के, जो बच्चों को सुटेबल डेट लगती है उसके हिसाब से एग्ज़ाम कंडक्ट कराया जाता है। सेकेंड लेवल का एग्ज़ाम जो है वो आपके स्कूल में नहीं होता है, उसको आपको एक सेंटर दिया जाता है, उस पर आप एग्ज़ाम देने जा सकते हैं। अब क्योंकि ऑनलाइन एग्ज़ाम दे होने लगे हैं तब से अभी लास्ट ईयर सेकेंड लेवल का एग्ज़ाम नहीं हुआ था। अगर ऑफलाइन एग्ज़ाम होंगे इस बार तो आपका सेकेंड लेवल का एग्ज़ाम होगा। आपको क्या-क्या प्राइजेस मिलते हैं Olympiadexam देने से?
Olympiad में दोनों लेवल पर ही नहीं, अपने स्कूल में भी टॉप थ्री रैंक को स्टूडेंट्स को मेडल सर्टिफिकेट दिया जाता है। अच्छे रिकॉर्ड बनाने वाले स्कूल को भी ट्रॉफ़ी दी जाती है। साथ ही टॉप ट्वेंटी फाइव स्टूडेंट को भी अवार्ड्स मिलते हैं। इंटरनेशनल Olympiad के लिए जो सेलेक्ट स्टूडेंट होते हैं वो दूसरे देश में जाकर भी भारत को रिप्रेजेंट करते हैं। इंटरनेशनल लेवल Olympiad में टॉप आने वाले स्टूडेंट को एक अच्छा रकम जो है, एक अच्छी राशि दी जाती है।
Olympiad EXAM की प्रिपरेशन किस तरह से करनी चाहिए, इस पर मैं पहले भी कई वीडियो बना चुकी हूँ, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप वहाँ जाकर क्लिक करके वो वीडियो देख सकते हैं। और मैंने एक वीडियो बनाई है कि आपको Olympiad प्रिपरेशन के लिए कौन सी बुक्स की ज़रूरत होती है, कौन सी बुक्स अच्छी हैं, तो उसके लिए भी मैंने एक वीडियो बना रखी है, उसका लिंक भी मैं आपको दे दूँगी, वहाँ पर जाकर आप देख सकते हैं कि आपको कौन सी बुक्स के साथ Olympiad EXAM की तैयारी करनी चाहिए। तो अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर कीजिएगा और अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए।